हेलो स्टूडेंट, चैप्टर टू को हम लोग आगे, आगे कंटिन्यू करते हैं CLASS 8 के। तो हम लोग establishment of East India Company, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, जो यूरोपियन कंट्री थी, डच के थे, पुर्तगाल के थे, वो भारत में आके कैसे स्थापित हुए, धीरे धीरे कैसे उन्होंने भारत को गुलाम बना दिया, उसके बारे में हम लोग पढ़ रहे थे। उसके आगे देखते हैं चंदा साहिब। जो चंदा साहिब थी, थे वो son in law of Nizam of Hyderabad. जो निजाम थे उस समय हैदराबाद के, निजाम उस समय के राजा को निजाम भी कहा जाता था, नवाब, वो उनके सन इन लॉ थे, यानी कि दामाद थे। As the new Nawab and the English were in favour of Muhammad Ali son of Anwaruddin the Nawab of Carnatic. लेकिन जो अंग्रेज थे वो मोहम्मद अली के फेवर में थे, वो उनको निजाम बनाना चाहते थे, जो कि अनवरुद्दीन जो कर्नाटिक के नवाब थे उनके बेटे थे। A war broke out in which the French were defeated. और फिर क्या हुआ, एक युद्ध हो गया, युद्ध हुआ, कर्नाटिक वॉर हम लोग पढ़ रहे हैं, जिसमें जो फ्रेंच थे उनको अंग्रेजों ने हरा दिया। ये देखिए क्लाइव एट अ गन, ये रॉबर्ट क्लाइव, क्लाइव है, उस समय यही ईस्ट इंडिया कंपनी के मुखिया थे और वो गन लिए हुए हैं। Taking stock of the situation, Robert Clive, a clerk in the English company, started building up small army units at the presidency settlement at Fort William in Bengal, Fort George in Madras, and the Bombay Castle, recruiting Indian soldiers. और इस युद्ध के बाद क्या हुआ, taking stock of the situation, Robert Clive जो थे, जो कि एक क्लर्क थे इंग्लिश कंपनी में, उन्होंने स्मॉल आर्मी यूनिट बनाना स्टार्ट कर दिया। छोटी-छोटी आर्मी, अपनी सेना तैयार करना स्टार्ट कर दिया, जो कि बंगाल में, मद्रास में, बॉम्बे में उनकी ड्यूटी लगती थी और उन्हें इंडियन सोल्जर कहा जाता था। ठीक है, अब आया द सेकेंड कर्नाटिक वॉर, जो कि 1749 से 54 तक चला था। The French collected revenue from the Nizam of Hyderabad from providing him protection, but in reality the revenue was utilise for maintaining the French army. जो फ्रेंच थे वो टैक्स लेते थे, रिवेन्यू लेते थे हैदराबाद के निजाम से कि हम आपकी रक्षा करेंगे, हम आपको प्रोटेक्शन देंगे, आप हमें टैक्स दीजिए। बट इन रियलिटी, लेकिन वास्तव में the revenue was utilise for maintaining the French army. उस पैसे का इस्तेमाल जो होता था वो फ्रेंच आर्मी को और भी बड़ा और विशाल और मजबूत करने के लिए होता था। After the death of Nizam, a war broke out between Nazir Jung son of Nizamul Mulk and Muzaffar Jung grandson of Nizamul Mulk. और जब निजाम की मौत हुई, वहाँ के जो निजाम थे जिनका नाम था निजामुल मुल्क, उनकी जब मौत हुई एक युद्ध छिड़ गई। किनके किनके बीच? जो उनके बेटे थे निजामुल मुल्क और जो उनके पोते थे मुजफ्फर जंग के बीच। The French signed a secret treaty with Muzaffar Jung and Chanda Sahib to help them with a well trained French forces. और जो फ्रेंच थे उन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट को, एक ट्रीटी साइन की सीक्रेटली, गुप्त रूप से, जिसमें मुजफ्फर जंग और चंदा साहिब को मदद करने का वादा किया गया था कि उनकी जो फौजें हैं, जो वेल ट्रेंड है, कुशल है, वो उनकी मदद करेंगी। The defeated Nasir Jung and Anwaruddin died in the battle and his son Muhammad Ali ran away. और फिर युद्ध में क्या हुआ, जो नाजिर जंग थे और अनवरुद्दीन जो थे वो बैटल में मारे गए और जो उनके बेटे थे मोहम्मद अली वो वहाँ से भाग गए। On the other hand the English plotted with Nasir Jung and defeated the French army. और जो नाजिर जंग थे उनसे हाथ मिला ली थी जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, अंग्रेज जो थे, और उन्होंने फ्रेंच आर्मी को हरा दिया। Robert Clive succeeded in making a name for himself among the native princes. और जो रॉबर्ट क्लाइव थे अपना नाम बनाने में सफल रहे। जो वहाँ के नेटिव प्रिंसेस राजकुमार होते थे, राजा होते थे, उनमें उनका नाम ये हो गया कि वो युद्ध नहीं हारते हैं, काफ़ी अच्छा स्ट्रेटेजी बनाते हैं। He won many more battle for the English and foiled Dupleix the French general at every turn. और उन्होंने कई सारे युद्धों को जीता, अंग्रेजों को कई सारे युद्ध जितवाए। और जो डुप्लिक्स, डुप्लिक्स हमने पढ़े, पहले भी पढ़ा, जो फ्रेंच जनरल थे, फ्रेंच सेनाध्यक्ष थे, उनको हर बार हराया। As a result of constant defeat Dupleix was called back to France in disgrace. और बार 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 लगातार हारने के बाद जो डुप्लिक्स है उनको फ्रेंच बुला लिया गया, बोला गया आ जाओ आपसे ना हो पाएगा, तो उनको फ्रेंच बुला लिया गया। अब आया द थर्ड कर्नाटिक वॉर, जो कि 1756 से 63 के बीच चला। The third Carnatic war started when the British force capture the French settlement of Chandernagore and defeated the French. Third Carnatic war तब हुआ था जब जो ब्रिटिश थे, British force capture the French settlement, उन्होंने फ्रेंच सेटलमेंट जहाँ जहाँ फ्रेंच बसे हुए थे उन जगहों को कब्जा करना स्टार्ट कर दिया था जो कि चंदनगौर में थे, और उन्होंने फ्रेंच को डिफीट किया, हराया। They also captured Pondicherry. Pondicherry देखिए फ्रेंच जो थे वहाँ पे अपना पहला सेटलमेंट वही बनाए थे, लेकिन अंग्रेजों ने उन्हें वहाँ से भगा दिया, उस पर कब्जा कर लिया। The French East India Company was dissolve in 1770। और 1770 में बार बार हारने के बाद कितनी बार हारते, उन लोगों ने भी अपनी कंपनी को डिसॉल्व कर दिया भारत में, भारत से चले गए। The French ambitions of establishing empire in India ended and the British supremacy was formally established. और जो उनका सपना था फ्रेंच का कि वो भारत में अपना साम्राज्य स्थापित करे, ये उनका जो एम्बिशन था, लक्ष्य था, वो खत्म हो गया। और भारत में जो ब्रिटिश सुप्रीमेसी थी वो और फॉर्मली यानी स्ट्रोंग रूप से स्थापित हो गई।
उसके बाद आता है conquest of Bengal. The British wanted the control of the rich province of Bengal. जो अंग्रेज थे वो चाहते थे कि वो जो बंगाल के अमीर जो धनी क्षेत्र है, बंगाल उस समय काफ़ी धनी माना जाता था, उस पर कंट्रोल कर ले। Alivardi Khan the Nawab of Bengal, उस समय बंगाल के नवाब थे Alivardi Khan, was an able administrator, वो काफ़ी योग्य प्रशासक थे। He had followed a policy of keeping, एक सेकेंड, हाँ, He had followed a policy of keeping the European merchant under control, but after his death, उन्होंने ऐसी नीति अपनाई थी जिसमें जो भी अंग्रेज, जो भी यूरोपियन मर्चेंट थे, व्यापारी थे, उनको अपने अंदर कंट्रोल में काम करे, वो ऐसे चलते थे। लेकिन मौत सबकी आनी है, तो उनकी भी आई। बट आफ्टर his death, उनकी मौत के बाद his grandson, जो उनके पोते थे जिनका नाम था सिराजुद्दौला, बिकेम द नवाब, वो नवाब बन गए। The British started extending the fortification of Calcutta, और जो अंग्रेज थे वो कलकत्ता की तरफ अपना बढ़ाने लगे क्षेत्र। They also impose taxes on goods entering Calcutta, और जो सामान कलकत्ता में आते थे उस पर वो टैक्स भी लेने लगे। Moreover they saw stocked ammunition within the fort without the ruler permission, और वो हथियार एमुनेशन यानी कि गोला बारूद जुटाने लगे बिना शासक के परमिशन के, बिना रूलर को पता किए। Sirajuddaula was young and impulsive, जो सिराजुद्दौला थे उस समय काफ़ी जवान और इम्पल्सिव, काफ़ी तेज एक्टिव थे। He asked them to demolish their fortification, but when the British did not pay any heed, he marched to Fort William and defeated the British easily. वाह, उसने अंग्रेजों को बोला कि अपना जो भी हथियार है सबको डिमोलिश करो, यहाँ पे बर्बाद करो, लेकिन ब्रिटिश नहीं माने। Did not pay any heed, कोई भी उसे अटेंशन नहीं दिया, कोई भी उसको हल्के में ले लिया, बोला कि नहीं करेंगे, जाओ जो भी करना है। तो उन्होंने क्या किया, he march to Fort William, वो फोर्ट विलियम गए जो कि अंग्रेजों का एक किला थी, और वहाँ पे अंग्रेजों को आसानी से हरा दिया। ठीक है, और फिर आगे पढ़ेंगे फिर अंग्रेजों ने कैसे हमला किया उसके बारे में। Okay, thank you.